नमस्कार दर्शकों, मैं हूँ सूरेच श्रवाली, आप सभी का साल का आखिरी सूरी ग्रहन, 26 जिसमबर 2019 के इस इस्पेशल एपिस्डोड में बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ सूरी जो कि ग्रहों के राजा है, यानि सूरी को जब ग्रहन लगता है, तो राजा और सरकार या फिर दूसरी राज्ये और दूसरी सरकारों पर इसका असर पड़ता है, कई बार नगारात्मक, कई बार शुबरपाव, लेकिन जब राजा पर असर पड़ता है, तो प्रजा प और इश्वास से कमी हो जाती है, सूरी का ग्रहन हो तो आँखों में तकलीब हो जाती है, हड़ियों में तकलीब हो जाती है, किसी प्रकार के लोग कॉन्फिडेंट का फील करना और शरीड में कई प्रकार के नुकसान हो जाते हैं, आपने कई बार ऐसा सुना भी होगा, कि क्या काम शुरू होई नहीं पाया है, कोई काम पहले की तरह बढ़िया नहीं चल रहा है, यह आदमी है क्या ग्रहन है, यानि कि वह ग्रहन से तोड़ते हैं, दूसरे लोग क्या कहते हैं, मेरे काम को तो ग्रहन लग गया है, मेरे व्यापार को ग्रहन लग गया है, मेरी नौकर कैसे चुड़ाएं ऐसा व्यक्ति कहने लग जाता है उस व्यक्ति को जिसकी वज़े से व्यापार नुकसान में है इस खगोली गटना जिसे हम ग्रहन के नाम से जानते हैं साइंस जानने वाली लोग कहता है ये खगोली गटना है लेकिन जोतिश्व विश्वास रखने वाले के लिए ही ये एपिजोड है जिन लोगों को ये ऐसा लगता है कि मैं कोई अंधविश्वास की बात कर रहा हूं या फिर कोई कपोल कल्पित बाते कर रहा हूं इसी वक्त मेरा कारिकरम देखना बद कर दीजी और मैं साब इस परश वाज़ने का ज्यादा आदी हूं जिन ल ग्रहन काल में कई तरह की तकलिफ आई हैं और वो लोग भी जानते हैं जिनको ग्रहन काल में बहुत सारी अच्छी स्वगात ही विली है इसलिए आप लोग ग्रहन का नाम सुनते ही पहले तो घबराई ये बात क्योंकि ग्रहन बहुत सारे लोगों के लखी होता है कुछ लोगों के लिए अनलखी भी होता है अपने आगामे जीवन में कुछ अशुब और शुब ये होता रहता है जिदिगे का हिस्सा है परन्तु डर के सहम के अमें जीवन नहीं गुजारना है ग्रहन जीवन के लगबग सभी खशेत्रों में नकारत में प्रभाव नहीं देता है क्योंकि शुब भी देता और अशुब भी देता है 26 दिसंबर को साल का आखरी और तीसरा सूरी ग्रहन है इसमें सूता काल लोट करिए 25 दिसंबर की रात को आट बचकर 10 मिनिट से शुरू हो जाएगा तो बोजन जो आपको करना है वो इससे पहले ही कर लेना है उसके बाद ना तो पकाना है ना उस बोजन को उपयोग भी लेना है इसपरशकाल ग्रहन का जब पूर्ण ग्रहन का समय शुरू हो जाता है तो समय को इसपरशकाल का जाता है ये 26 दिसंबर को पराता काल आट बचकर 10 मिनिट पर प्रारम हो जाएगा मोक्षकाल जब ग्रहन काल के समापती होती है उस समय को मोक्षकाल का जाता है ये 26 दिसंबर को पराता काल 10 मिनिट पर समापत हो जाएगा ये साल का तीसरा और कंकना करती सूरी ग्रहन खंडग्रास और खंग्रास सूरी ग्रहन से बिलकुल अलग है ग्रहन के दोरान सूरी में छोटे छोटे धबे उबरते हैं जो कंकन के समान आकरती होता है इसलिए से कंकना करती सूरी ग्रहन का जाता है सूरी ग्रहन भारत के साथ पूर्वी यॉरप, एशिया, उत्तरी पस्टीमी, आस्ट्रेलिया और पूर्वी अफरीका के साथ कुछ छोटे छोटे देशों में भी दिखाए देगा राज निती में उठा पठाक रखने के साथ साथ गेहू, मक्का, जुआर, बाजरा, चना, जौ, उड़द, मूग, मौट, सोना और चांदी में तेजी आएगी प्रॉपर्टी के दाम बढ़ेंगे और साथ में कंस्रक्शन, मैनुफैक्चरिंग के योग शुरू हो जाएंगे यहां तक तो हुई ग्रहन की बेसिक जानकारे अब अगर आपकी धनुराशी है तो आप यह समझ लीजिए कि राशी 26 तारिक से पहले 3 दिन और आगे की 13 दिन यह टोटल 16 दिन ग्रहन काल में आपको बहुत सावधानी रखने हैं इस दौरान थोड़ी सी मानसिक चिंता बढ़ने और आर्थी ग्रूप से कोई गलत निड़ने होने के चांसेस बढ़ जाते हैं अब अगर आप अपना खैल रखते हैं रॉंग डिसेशन से पहले ही जाँच परताल कर लेते हैं तो आप उसको काफी तक कम भी कर सकते हैं धनू राशी के जातकों पर यह सूरी ग्रहन सबसे ज्यादा असर डालने वाला है क्योंकि सूरी का ग्रहन धनू राशी में ही लगने जा रहा है इसमें छे ग्रहों का जमावना आपकी राशी में होगा देवताओं के गुरुब रैश्पती, केतु और शनी, बुद्ध, चदर्मा और सूर्य यह छे ग्रह में राजबान रहेंगे आपके जीवन साथी की सेहत खराब होना, लव लाइफ ए रिलेश्टिशिप ए ब्रेक अप या ब्रेक ओफ हो जाना, ऐसा ज़रू नहीं कोगा लेकिन होने के चांसे बहुत ज्याद है हो जाते हैं लेकिन अगर हम इस तेरा दिन तक, मतलब टोटल सोला दिन हैं, एलेट रहते हैं, कोई भी ऐसा काम न करें, जिससे अमारी खुद की गलती हो, हो तो तुरन सौरी बोलकर वहीं उसे खतम करने कोशिश करें तो ग्रहन असर तो दिखाएगा, पर वो बहुत मैल्ड हो जाएगा आए की तुल्ना में खर्च अधिक हो सकता है, सयम बनाय रखने से आपको लाब लेगा इतना ही कहना चाहूंगा, कि आप जितना प्यार, इश्क और महबत और लोगों से प्रेम से संब्द रखोगे किसी भी बड़े नेड़ने को अभी टाल देना चाहिए, तो आपके लिए लाब रहेगा जहां तक उपाय की बात है, तो आपको घी से बनी हुई मिठाई का उस दिन दान करना चाहिए, अमोग महामर्तुजे कवच के साथ माब अगला मुक्य का कवच गले में दारन करना, दूर का सब्तशिति का पाट करना और महामर्तुजे मंत्र का जाप करना, ये भी जिस टम ग्रहन चल रहा होगा, वहां पर आपको करना है, इस पर शकाल से मोख्ष टाइम के बीच में, तब आपको बहुत सारी कठी नायों से निकलने का मौक्य बिल जाएगा, साथ में तुला दान अगर आप कर लेते, साथ प्रकार के अलग-अलग धान को लेकर, अपने वजन के बराबर उन्हें तोल कर, आप खुद जाएं और गरीब लोगों बाटिए, इसमें थोड़ा कंबल, कपड़े, उनी वस्तर भी डालते हैं, अलग धान डाल दीजिए, थोड़ा तेल, घरिलू चीज़ें, इससे बांटने से, तुला दान से अपने आप ही सूर्य देव आप आपको लाब देंगे, और शनी की साड़े साथी का जो मिडल पार्ट खतम हो रहा है, जाते जाते, यह जो ग्रहन काले थोड़ा डिस्टप कर सकते हैं, इसको काफिये तक उपाय के द्वारा खत्म कर सकते हैं, अगर आप उससे परसली मिलना चाहते हैं, या टैलिफॉनिक और वीडियो कॉंफरेंसी के द्वारा हमें एक दूसरी देखकर बास्चित कर सकते हैं, इसके लिए आपको स्क्रिन पर जो नंबर दिखाये जा रहे हैं, वहाँ पर कॉंटैट करके, आप टैलिफॉनिक अपॉंट्मेंट या जो भी अपॉंट्मेंट है, उससे बोग कर सक सकते हैं, मैं इश्वर से प्राठता करता हूँ का हमारे सभी प्रियर धनूर आशे वाले दर्शकों का खूब खायल रखें, और आप लोग भ्यस्त रहें, मस्त रहें और प्रसंद रहें, ग्रहोंकाकेल.co.in मेरी वेबसाइट है, जिस पर जाकर आप बहुत सारे सर्विसे का लाब ले सकते हैं. आज के लिए इतना ही, मुझे अपने जबान को यहीं विराम देने के लिए आग्या दीजिए, प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशरवाद.